नमस्कार सभी को मेरी तरफ से राम राम। जो लोग इस वीडियो को बाद में भी देखेंगे उनको भी मेरी तरफ से राम राम। हमारे वीडियोस ना ही सिर्फ भारत में, भारत से बाहर भी देखे जाते हैं। जो हमारे भारतीय, अ, बाकी, अ, जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर जाकर जहाँ जहाँ पर भी बसे हैं उन सबको मेरी तरफ से राम राम। आप लोगों तक हम Jammu Kashmir से जुड़ी हुई हर खबर लेकर आते हैं। इस समय मैं बात करने जा रहा हूँ पुंछ एनकाउंटर की। पुंछ एनकाउंटर जो पिछले नौ दिनों से चल रहा है, आज नवमा दिन है इस एनकाउंटर के चलते हुए। और इन नौ दिनों में हमने अपने नौ शूरवीरों को खोया है, जो हमारे शूरवीर भारतीय सेना के, अ, शूरवीर हैं। हमने नौ लोगों को खोया है, जिनमें दो जेसीओ भी हैं, लेकिन अभी तक किसी भी आतंकी के मारे जाने की कोई खबर नहीं है। इस एनकाउंटर के अंदर अभी तक का जो अपडेट है उसके अंदर मैं बता दूं कि इस समय तक एनकाउंटर जो है वहां पर चल रहा है और ये पूरा ऑपरेशन जो है आज नौवें दिन में एंटर कर चुका है। और इसके साथ-साथ आपको ये भी बता दूं कि chief of the army staff वो भी आज पुंछ इलाके में हैं और पुंछ इलाके में उन्होंने इस लाइव ऑपरेशन के अंदर वो गए थे, जो आपने तस्वीरें भी देखी। और पहली बार हमारे यहाँ के कोई जनरल हैं इंडियन आर्मी के, जो chief of the army staff हैं, जो इस सम, जो पहली बार एक लाइव इतने बड़े ऑपरेशन के अंदर ख़ुद पार्टिसिपेट जिन्होंने किया और स्ट्रेटजी वगैरह का पूरा हिस्सा रहे। नौ दिन हो चुके हैं इस एनकाउंटर को चलते हुए, इस पूरे ऑपरेशन को चलते हुए, और इन नौ दिनों में हम लोगों ने अपने नौ शूरवीरों को खो दिया है। सबसे पहले तो उन सभी शूरवीरों को मैं नमन करता हूँ, उनके लिए मैं सल्यूट करता हूँ, उनके परिवार वालियों पर परिवार वालों को मैं जो है हाथ जोड़कर नमस्ते करता हूँ, क्योंकि उनके घर के जो चिराग हैं उन्होंने भारत की सेवा करते हुए अपनी शहादत दी है, वीर गति को प्राप्त हुए हैं। हर एक के घर पे ऐसे शूरवीर नहीं पैदा होते। सब लोग चाहते तो हैं कि भाई इंडियन आर्मी बहुत अच्छी है, इंडियन आर्मी के अंदर ये है, ऐसा है, वैसा है, बॉर्डर सबको अच्छा लगता है, लेकिन सबको किसी दूसरे के घर पर अच्छा लगता है कि आर्मी वाला हो तो वो किसी के दूसरे के घर पे हो, अपने घर पे ना हो। लेकिन आप खुद सोचिए उस परिवार के ऊपर क्या बीतती है जिस परिवार का एक हिस्सा इस तरह से ऑपरेशन के अंदर शहीद हो जाता है और कितने परिवार के लोग जो हैं उसकी छुट्टी का इंतज़ार कर रहे होते हैं और वापस जाती है सिर्फ उसकी वर्दी तिरंगे झंडे में लिपटी हुई। तो क्या कंडीशन होती है उस परिवार की, वो आप नहीं समझ सकते, वो चीज़ वो परिवार ही समझ सकता है। हम मीडिया वाले भी उन परिवारों के पास जाके बात करते हैं, लेकिन एक ही दिन जाते हैं, उसके बाद के जितने दिन होते हैं वो परिवार अपने उसी दुख के साथ जीता है, लेकिन वो दुख गर्व का दुख होता है जो हर एक इंसान तक नहीं, जो हर एक इंसान नहीं पा, उसकी ज़िंदगी में वो, वो गर्व आ सकता है। जो हमने नौ अपने शूरवीर खोए हैं उनमें से एक नायक मनदीप सिंह जी हैं, सिपाही वैष्णव जी हैं, राइफलमैन जोगंबर सिंह जी हैं, राइफलमैन विक्रम सिंह नेगी जी हैं। इनके अलावा ना, नायब, नायब सूबेदार जसविंदर सिंह जी हैं, सिपाही सरज सिंह जी हैं, सिपाही गजन सिंह जी हैं, सूबेदार अजय सिंह जी हैं और नायक हरेंद्र सिंह जी हैं। इन नौ शूरवीरों में दो हमारे जेसीओ रैंक के शूरवीर शहीद हुए और बाकी जवान। बड़ा दुखद था ये हमारे लिए, ये नौ लोगों का नुकसान, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा नुकसान है। पाकिस्तान तो इस तरह से चूहों की तरह हमारे देश में घुस के इस तरह से हमले करता है, क्योंकि पाकिस्तान खुद एक आतंकवाद परस्त देश है। उनका जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान नियाज़ी है वो खुद एक आतंकवादी देश का आतंकवादी प्रधानमंत्री है, जो लगातार इस तरह से हमारे देश के अंदर जो है आतंक फैलाने की कोशिश करता है, कभी आतंक के ज़रिए और कभी ड्रग्स के ज़रिए, नार्को टेररिज्म के ज़रिए। हमारी इंडियन आर्मी, हमारे Jammu Kashmir पुलिस के जवान मुंह तोड़ जवाब देते हैं इन आतंकियों को, लेकिन अभी इस ऑपरेशन के अंदर जो हमारे पास कोई खबर नहीं है आतंकियों की। हो सकता है कि कल सुबह तक कोई अच्छी खबर आए जिसमें आतंकियों के मारे जाने की खबर आए, लेकिन अभी तक इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। और अभी यह एनकाउंटर जारी है। Chief of the army staff N N Naravane आज यहाँ पहुँचे थे और उन्होंने लाइव उस ऑपरेशन के अंदर हिस्सा लिया। वहाँ पर वो तस्वीरें भी आपने देखी होंगी chief of the army staff की, जो आर्मी द्वारा रिलीज़ की गई। लेकिन दुखद घड़ी हमारे लिए ये है कि हमने अपने नौ शूरवीरों को खोया है और अभी भी ऑपरेशन चल रहा है। इस ऑपरेशन के अंदर जो भी अपडेट रहेंगे हम आपको बताते रहेंगे, जो पिछले आठ दिनों से हम बता रहे हैं और आज नौवां दिन है। कल ये ऑपरेशन या बारह बजे के बाद ये ऑपरेशन दसवें दिन में एंटर कर जाएगा। और पिछले कुछ सालों की बात करें तो ये सबसे बड़ा ऑपरेशन है जो लगभग नौ दिन से लगातार चल रहा है, जहाँ पर हमारे आ, हमारे जो सेना के शूरवीर हैं इस ऑपरेशन को लगातार जो है इसके अंदर अपना दमखम दिखा रहे हैं। हो सकता है कल एक बड़ी खबर आए और जब तक वो खबर नहीं आती हम आपको अपडेट नहीं दे सकते। और मेरी भगवान से यही प्रार्थना है कि हमारे जवानों को, हमारे शूरवीरों को और ताकत प्रदान करें, ताकि हमारे शूरवीर इन पाकिस्तानियों को जड़ से उखाड़ के और इनको पता चले कि किसी और देश के अंदर चूहे की तरह घुसने का क्या अंजाम होता है। और इमरान खान न्याजी तक ये ये पूरा का पूरा संदेश जाए कि आपने हिमाकत की भारत के अंदर घुसने की और आपका क्या हशर किया हमारी भारतीय सेना ने। एक तरफ पाकिस्तान और भारत के मैच की चर्चाएं हो रही हैं और दूसरी तरफ देखो ये कायर देश पाकिस्तान इस तरह की हरकतें करता है। मुझे तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान को मैच में हारने की हारने का पता होता है कि हमने हार जाना है, इसीलिए जब भी इस तरह के मैचेस आते हैं भारत और पाकिस्तान के तो वो इस तरह की हरकतें करते हैं ताकि मैच जो है वो ना हो और उनको हार जो है, जहाँ पर आर्मी से जंग में भी हारना पड़ता है, वहीं मैच के ग्राउंड में भी हमारे जो क्रिकेटर हैं उनसे वो हार मिले। तो मैच होगा या नहीं होगा वो तो बाद की बात है, लेकिन इस समय ऑपरेशन चल रहा है पुंछ में। मेरे सैनिकों को मैं और ताकत के लिए भगवान के आगे प्रार्थना करूंगा, आप भी मेरे साथ प्रार्थना करें ताकि इस ऑपरेशन के अंदर जल्द से जल्द हमें एक अच्छी खबर आए। तब तक के लिए मेरे साथ सभी बोलें इंडियन आर्मी जिंदाबाद। कमेंट सेक्शन में लिखें भारत के झंडे, कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें ताकि पाकिस्तान, पाकिस्तान के समर्थक, कश्मीर में बैठे पाकिस्तान के ओवरग्राउंड वर्कर्स और आतंकवादियों तक एक मुंह तोड़ जवाब जाए। धन्यवाद सभी को मेरी तरफ से राम राम।